हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आपको वेलकम करते हैं नंबर वन क्लासेस में। मैं हूं सुजीत कुमार सक्सेना। आज से हम लोग appliedchemistry या तो chemistry के बारे में शुरू करेंगे। chemistry के बारे में हम शुरू से जीरो से लेकर हम स्टार्टिंग करेंगे। What is chemistry, देखिए यहाँ ध्यान से देखिएगा, what is chemistry से शुरू करेंगे और उसको अंत तक ले जाने के लिए कोशिश करेंगे। आपको सिलेबस में जो भी appliedchemistry पढ़ना है उसके बारे में हम लोग पूरा आ, सिलेबस कवर करने के लिए कोशिश करेंगे। लगातार आपको आ, जल्दी से जल्दी हम इस पूरा सिलेबस को कवर करने के लिए कोशिश करेंगे, वो भी शुरुआत से एकदम जीरो से एकदम जड़ से हम लोग chemistry को पकड़ने के लिए कोशिश करेंगे। इसलिए हम लोग लिखे हैं whais is chemistry. तो पहले हम लोग chemistry जानने से पहले, chemistry क्या होता है उसको जानने से पहले हम लोग चर्चा करेंगे इंजीनियरिंग लाइफ में, इंजीनियरिंग सिलेबस में क्यों दिया जाता है chemistry, आपका सिलेबस में क्यों पढ़ाया जाता है फर्स्ट ईयर में chemistry. देखिए इसका मूल कारण है कि एक तो आप इंजीनियर बनने वाले हैं तो आपको हर एक सब्जेक्ट का ज्ञान होना चाहिए, इसलिए फर्स्ट ईयर में आपको फिजिक्स भी पढ़ा देते हैं, मैथ भी पढ़ाया दिया जाता है, यहाँ तक कम्युनिकेशन स्किल भी पढ़ाया जाता है, हिंदी भी पढ़ाया जाता है और chemistry भी पढ़ाया जाता है, ताकि आपको एक इंजीनियर ऑलराउंडर हो सके, ठीक ना। आपको कोई भी सब्जेक्ट में या कोई भी टॉपिक में या कोई भी चीज़ में आपको कोई आपको बुड़बक ना बनावे, आपको मूर्ख ना बनावे, इसलिए आपको हर एक चीज़ का, हर एक सब्जेक्ट की जानकारी होना चाहिए, इसलिए आपको हर एक सब्जेक्ट का ज्ञान दिया जाता है। दूसरी बात, क्यों पढ़ाया जाता है chemistry? दूसरी कारण यह है कि देखिए chemistry हर चीज़ से जुड़ा हुआ है। हर एक, यदि आप मैकेनिकल इंजीनियर हैं तो यदि आप मैकेनिकल पार्ट पुर्जा में, मैकेनिकल के यंत्र में, उनके सामान में, उनके आ, कोई भी जो भी यंत्र हैं उनका में किस प्रकार हमको कोरोजन लगेगा तो क्यों लगता है, किसको से बचाव के लिए कौन बताता है, chemistry. तो chemistry ही बताता है, उसका प्रॉपर्टी भी बताता है। कोई भी मेटल हो या नॉन मेटल हो या कोई भी अलाव, कोई भी किसी प्रकार का सामान हो, उसका प्रॉपर्टी बताना, उसमें क्या चीज़ है, कहाँ इस्तेमाल करें हैं। अब मान लीजिए एल्युमिनियम के बने हुए सामान से, ठीक ना, हम लोग हवाई जहाज़ को बनाते हैं। क्यों? क्योंकि वो हल्का होता है। लोहा के बना के कोई उड़ा के दिखा दे, माई के लाल है तो उड़बे नहीं करेगा, इतना भारी हो जाएगा, ठीक ना। तो मतलब कौन सिखाया, एक chemistry सिखाया किसको, मैकेनिकल इंजीनियर को। उसी प्रकार सिविल इंजीनियर होंगे आप, तो एक मान लीजिए आपको रड है, ठीक ना, रड में भी कई प्रकार का कंपोनेंट होते हैं, कई प्रकार का उसमें मिक्स होते हैं, ठीक ना। कौन सा सिखाता, chemistry होता है, किस प्रकार का रड अच्छा होता है, क्या उसमें कोरोजन से बच सकते हैं, किस प्रकार बच सकते हैं, सब chemistry सिखाएगा। या फिर इलेक्ट्रिकल है तो इलेक्ट्रिकल तो कभी मत कीजिए, वहाँ chemistry तो ऑलरेडी घुसा हुआ है। यदि लाइन प्रवाह हो रहा है, करंट आ जा रहा है, तो उसमें इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन क्या क्या है वो तो chemistry में बताएगा आपको। बिना chemistry के बिना तो वहाँ अधूरा हो जाएगा।
इलेक्ट्रिकल इंजीनियर। तो उनसे हर एक इंजीनियरिंग में देखा जाए तो ये आपको chemistry मिलेगा ही। chemistry हर चीज़ में फैला हुआ है, हर जगह chemistry है। यहाँ भी जहाँ आप दिखाई दे रहे हैं, हम बोल रहे हैं, तो हम इसका chemistry मतलब ऑक्सीजन, ऑक्सीजन भी एक प्रकार का chemistry का ही पात्र, पात्र है। तो हम कम ले रहे हैं, ऑक्सीजन ले रहे हैं, दिखाई नहीं दे रहा है। तो chemistry एक ऐसा चीज़ है कि कई चीज़ दिखाई भी नहीं देता है chemistry के बारे में, इसलिए कई स्टूडेंट को पढ़ने में भी दिक्कत होता है। सोडियम का होता है भाई और नाइट्रोजन क्या होता है, ऑक्सीजन तो दिखाई देता नहीं, इसलिए बहुत तकलीफ होता है। लेकिन उसको हम लोग सिंपल तरीका से अपना भाषा में हम लोग प्यार से chemistry को सीखने के लिए कोशिश करेंगे। तो हम लोग सबसे पहले देखेंगे chemistry आखिर होता क्या है, chemistry आखिर होता क्या है। तो व्हाट इज़ chemistry यदि पूछा जाए आपको, मान लीजिए कोई आके, यदि आप chemistry के क्लास में पढ़ रहे हैं, कोई आके आपसे पूछा, पूछ दे कि chemistry क्या होता है बताओ, आप chemistry के बारे में पते नहीं कि chemistry क्या होता है, लेकिन आप लोग chemistry पढ़ रहे हैं तो दिक्कत है। Branch of science which deals with the study of composition, structure, property and reaction of matter is known as chemistry. ये डिफिनेशन भैया आप याद कर लीजिए, आपसे रिक्वेस्ट है, थोड़ा सा डिफिनेशन है, ठीक ना, इसको आप याद कर लीजिए, बहुत ही सिंपल है। ए ब्रांच ऑफ साइंस, एक साइंस का एक ऐसा ब्रांच जी जो कि बताता है, डील्स करता है किसका स्टडी के लिए, कंपोजिशन। कोई भी चीज़ है तो हर एक चीज़ एक दूसरे से मिलकर बना है। ये चौक देख रहे हैं, इसमें कई प्रकार का कंपोजिशन है। आप chemistry पढ़िएगा तो इसमें लाइम चूना आता है, कई प्रकार का इसमें कंपोजिशन है, एक प्रकार का यौगिक है, कंपाउंड है, ठीक ना। तो इसके बारे में एक चूना ही इसको ले लिए हम लोग, चौक ले लेते, एक प्रकार का कंपोजिशन है, इसका स्ट्रक्चर क्या है, इसका बनावट क्या है, ठीक ना, उसके बारे में, इसका प्रॉपर्टी क्या है, कहाँ यूज करेंगे, कितना इसको भार देंगे तो टूटेगा, कितना इसको घिस सकते हैं कि नहीं घिस सकते हैं, ये सब इसका प्रॉपर्टी है, रिएक्शन उसका, ठीक ना, किस प्रकार के सूत्र बनता है, फार्मूला बनता है, कितना उसका बैलेंस करना पड़ेगा, रिएक्शन किसका भाई, कोई भी प्रकार का matter का, matter का हिंदी होता है पदार्थ। ध्यान दीजिएगा मेरे प्रिय दोस्त, मेरे प्रिय स्टूडेंट्स, ये चीज़ समझ लीजिए क्योंकि ये आगे भी आने वाला है, यहीं से शुरुआत होती है chemistry का। तो यहाँ लिखा हुआ है कि chemistry एक साइंस का ऐसा ब्रांच है जो कि डील्स करता है स्टडी ऑफ यानी कंपोजिशन। किसका कंपोजिशन, matter का कंपोजिशन, matter का स्ट्रक्चर, matter का प्रॉपर्टी और matter का रिएक्शन। तो matter होता क्या है, matter के हिंदी बता दिए पदार्थ। तो जो भी हमारी आंख से दिखाई देता है और कई बार ना दिखाई देता भी हो, कोई भी सामान हो, ठीक ना, जिसमें, ठीक ना, पहले वो भी हम लोग समझ जाएंगे। पहले देखिए क्या है matter का परिभाषा क्या है, वो भी समझ जाएंगे। matter इज एनीथिंग्स, हम साफ लिखा, matter is anythings which has mass and occupy the physical, physical space. मतलब उसमें इनर्शिया भी रहना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक ना। बस दो चीज़ है, matter is anything which has mass and occupy the physical space. मान लीजिए matter क्या होता है, पदार्थ क्या हो जिसमें मास होता है, मास माने भारी वजन, उसका कितना वेट है, इस प्रकार का वेट और मास दोनों चचेरा भाई है, समझिएगा उसको बारे में अगर डिटेल में जाएगा तो कितना उसका मास है, कितना उसका वेट है, कितना उसका वजन है, ठीक ना। और क्या करता है, ऑक्यूपाई द फिजिकल स्पेस। मान लीजिए एक हवा है तो हवा को भरेंगे तो बैलून के अंदर स्पेस बनाता है जी, ठीक ना। तो वही भी प्रकार के एक matter है। मान लीजिए कई बार दिखाई भी नहीं देता है कि यहाँ भी एक है, लेकिन वो उसमें जगह लिया हुआ है, समझ में आया। तो देखिए ध्यान दीजिएगा, matter मतलब पदार्थ, पदार्थ मतलब जो जिसके पास मास होता है और जो फिजिकल स्पेस को रखता है, ठीक ना, जो रख सकता है, ऑक्यूपाई कर सकता है, ठीक ना, वो रख सकता है, तो उसको matter कहेंगे। पदार्थ जो भी हमारी आंखों से दिखाई दे रही है, कई बार ना भी दिखाई देती है, जिसके पास मास होते हैं, जिसके पास फिजिकल स्पेस कुछ रखने के लिए किस प्रकार होता है, उसको पदार्थ करते हैं। एग्जाम्पल के लिए टेबल हो गया, वाटर हो गया, हवा हो गया, शर्ट हो गया, पैंट हो गया, ड्रेस हो गया, लड़की हो गया, लड़का हो गया, बूढ़ा हो गया, बूढ़ी हो गया, सब चीज़, पंखा, टेबल, कुर्सी, बेंच, मोबाइल, सब चीज़ matter है। अब इसके बारे में matter तो समझ गए क्या होता है, पदार्थ समझ गए, ठीक ना। अब पदार्थ के बारे में उसका कंपोजिशन क्या क्या चीज़ से बना हुआ है, जैसे चौक का एग्जांपल दिए कौन से बना हुआ है, इसका स्ट्रक्चर क्या है, बनावट का स्ट्रक्चर क्या हुआ, उसका प्रॉपर्टी क्या है, उसका रिएक्शन क्या हुआ, उसके बारे में पढ़ना ही chemistry कहलाता है। यही हम लोग chemistry के बारे में जानते हैं। आगे हम लोग देखेंगे कि matter क्या होता है, तो देख लिए। अब matter का टाइप्स क्या होता है, कितने भागों में उसका वर्गीकरण किया जाता है, उसके बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। बस अभी हम लोग डिस्कस किए chemistry क्या होता है, तो chemistry हमको पता चला कोई भी किसी भी प्रकार का matter के बारे में, matter मतलब पदार्थ के बारे में, उसका कंपोजिशन के बारे में स्टडी करना, study of composition, study of structure और study of property, study of reaction, किसका, matter के, आ, उसके बारे में हम लोग स्टडी करना करना chemistry कहलाता है। matter क्या कहलाता है, matter is any things, बस ये जान लीजिए, matter is any things which has mass and occupy the physical space. बस दो चीज़ को आप देख लीजिए, यही हो गया chemistry क्या कहलाता है। तो matter के बारे में matter क्या होता है ये बता दिए। अब हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि टाइप्स ऑफ matter, matter को कितने भागों में वर्गीकरण किया गया है। चलिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, आगे आप देखते रहिए। धन्यवाद।